हेलो बच्चो वेल्कम बैक ट्यूर आउन चैनल एपियर साइंस क्लास का ठूमर तो बच्चो चैप्टरा फॉस्ट हमारा चल रहा है गुक्या आज हाट तो आज हम पढाएंगे आभेश का यूनिट क्या होता है क्योंकि आबिश तो उसका unit भी होना ज़रूरी है तो हम पढ़ेंगे कि आविश्क अबन major किसमें करता है unit क्या होता है उसका तो आज का मारा topic क्या है आविश्का मात्रक आविश्का मात्रक unit of charge unit of charge ठीक है कोई भी भोतिक राशी हो इसका हम इन मापन कर सकते हैं तो उसका मात्रक भी होगा कि हम इसे किसमें measure करना है तो कितना charge है तो charge का measurement किसमें करते हैं उसकी बात करें तो दो बच्चों छोड़ी क्लासों में हम भी पढ़ा है कि अगर मैं IE से धारा को शोग करूँ और Q से मैं charge को शोग करूँ और T से मैं time को शोग करूँ तो इसका मतलब है charge per unit time यानि आवेश प्रभा के धर आवेश प्रभा के धर क्या होती धारा तो यहां से अगर हम देखें Q is equal to क्या हो जाता है I into आवेश पराबर धारा गोना sum है तो बच्चों यहां से जो आवेश का मात्रक आता है आवेश का जो मात्रक आएगा वो क्या आएगा देखो धारा हम 11 क्लास से बढ़ चुके हैं देखार एक मूरराशी है ऐसा ही परधाती में तो धारा का मात्रक होता है एंपीर कापिटल एसे समचो करते है एंपीर इंटू अ कि का मतलब क्या हो गया second समय है इन आवेश का जो मात्रक हुआ हो गया एंपीर इंटू सेकट्ट ठीक है बच्छों आवेश का मात्रक historically हो गया ampere into second है तो बच्छों यह जो मात्रक है उसे हम बोलते हैं M K S A पदती में damage में quantity मेश का मात्र क्या हो गया MPAA into second ठीक है बच्छो इस MPAA into second को मिनाकरी बोलते हैं कुलाम कि इसी को हम क्या बोलते हैं कुलाम capital C से हम इस को शो करते हैं तो आवेश का MKS अबनती या ऐसा ही बनती में जो मातरक है वो क्या होता है कुलाम क्यों तो होता है किटा होथा बच्छों कुल्लाम क्लियर एक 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 है इस पर देदी में अविश्का मात्र क्या होता है कुल्लाम या ऐसा ही पर दी अम लिके चल सकते हैं ठीक है तो यह बात कि लिए हो गई तो मैं लिख सकता हूँ ऐसा ही पदती है आवेश का मात्रक ऐसा ही पदती में आवेश का मात्रक क्या होगा? वो हमने लिखे अब ही कुलाम ठीक है? इंगलिश में इसको ऐसे लिखते है कुलाम इंगयनी का नाम है क्यापिटल सी से इसको हम शोग करते है इसमॉल सी, इसमॉल सी प्रेकाश का भी होता है इसमॉल सी इसे कुली टू तैन रेजट टी पावर एथ मीटर पर सेकिड तीन गुणा तसकीलाद आठ वीटर पर सेकिड तो ऐसा ही बदती में आवेश का मात्रक क्या होता है? कुलाम, capital C, ठीक है बच्चो? अब बात करेंगो CGS बदती में CGS बदती में आवेश का जो मात्रक होता है उसे बोलते है, state कुलाम CGS बदती में आवेश का मात्रक क्या होता है? स्टेट को नाम एक इसको मत बोल सकते हैं एस और श्रह कंए एसी हो डिया एसी है की ज्य झोर्धों जो आ इस्टेट को नाम है कैसी उनिट होती है उसे बोलते हैं आवेश की देखो इलेक्ट्र इस्टेटिक मतलब इस्थिर इलेक्ट्र मतलब वैदूत तो आवेश की इस्थिर वैदूति होती है आवेश की कैसी काई होती है इस्थर वैदूति क्लिया लएख तो सीजेएस पतती में आवेश का मतलब होता है स्टेट को नाम या इस्थियू इसका बोलते हैं बच्चो फ्रैंकलिंग बोलते हैं और इस्थियू का पुरा नाम क्या होता है सब्सक्राइब केसे सकत्राइब ब सब्सक्राइब मैं किटने स्टेट अधिकया अने कुलाम को अचार White highest पुछ लेके हैं एक कुलाम भराबर क्या होता है तीन गुणा दसकी घात 9 ESU 3 into 10 to power 9 ESU यानि इतना ESU मिलकर क्या बनेगा एक कुलाम इसका मतलब कुलाम एक बड़ा मात रखें तीन गुणा दसकी बाउन तो 9 ESU मिलकर क्या बनता है बच्छो एक कुलाम ठीक है ना तो काफी ज्यादा बड़ा मात रखें छोटे मात रखना हम ले सकते हैं इसे माइक्रो कुलाम मेलिया कोश्चन हम देंगे तो कोश्चन हम को बता लगेगा माइक्रो कुलाम तो इसे मतलब और माइनस 현 कुलाम ऐसे मनलों 99 की बात करें रखें दसकी बाउन माइनस नूव कुलाम ये मैंदें माइक्रो मतलब 10des2 सीगाफ मारिक ग्र्हक्स 6 दसकी इगाथ माइनस शेएग और नेहरो मतलब 10 डिबाउन मयनस 9 माइनस नो तो एक कुलाम बनाबर होता है तीन गुणा दसकी का नो एस्यू एस्यू का मतलग क्या होता है आवेश की इस्थिर वैदुत इकाई ठीक है क्लियर है ओके आगे देखें एक बचो एक यूनिट और होता है आवेश का उसे हम क्या बोलते हैं आवेश की वैदुत चुम्ब के एकाई वैदुत चुम्ब के एकाई आवेश की वैदुत चुम्ब के एकाई ठीक है बचो इसे बोलते हैं इम्यू आवेश की जो वैदुत चुम्ब के एकाई होती है बिलकुल यह भी CGS यूनिटी होता है EMU भी CGS यूनिट है लेकिन ये वैल्टर चुम की काई है EMU तो EMU का मतलग क्या हो गया Electromagnetic Unit Electromagnetic Unit आवेश की बैतो चुम की काई क्या होती है EMU Electromagnetic Unit और बच्छो इसी को बोलते है N को लाँ इध्यानत ने आपको इसका नाम Abkulam आवेश की वैदो चुम के काई जो होती है उसे बोलते है EMU Electromagnetic Unit या Abkulam तो बच्छो क्या relation होता है देखो 1 EMU बराबर होता है 10 कुलam एक EMU बराबर क्या होता है 10 कुलाम 10 कुलाम मिलकर क्या बनता है EMU बनता है तो 1 EMU को हमने क्या बोल दिया 10 कुलाम इसका मतलब यह हुआ कि 1 EMU देखो एक कुलाम में है 3 गुड़ा 10 की खाथ 9 ESU तो 10 कुलाम 10 से गुड़ा कर देशको तो 1 EMU में कितना है था 3 गुड़ा 10 की खाथ 10 ESU Important relation है EMU का मतलब Electromagnetic Unit वैदो चुम के एक आई जिसका माहन होता है 3 गुड़ा 10 की खाथ 10 ESU Electroestatic Unit ठीक है तो बच्चों यहां से हम दिखो इसको देखें कि यह आवेश की वैदो चुम केक आई और यह आवेश की स्थर वैदो दिकाई दोनों CGS में है तो इसका जो मान है वो आता है 3 गुड़ा 10 की खाथ 10 3 गुड़ा 10 की खाथ 10 तो यह 3 गुड़ा 10 की खाथ 10 3 इंट 10 स्ट पाथ 10 यह वैल्यू देखकर आपको कुछ यह आदा रहा है बिल्कुल मैंने उपल लिखा हुआ है कि जो प्रकाश का वेग है प्रकाश का वेग 3 गुड़ा 10 की खाथ 8 मीटर पर सेकिंड यह CGS में वैल्यू है इसको CGS में गर्वत करें बच्ण 3 गुणा 1 मीटर में 100 सेंटी मीटर होते है तो कितना हो जाएगा 10 की खाथ 10 सेंटी मीटर पर सेकिंड प्रकाश का वेग CGS में होता है 3 गुणा दस की खाथ 10 सेंटी मीटर पर सेकिंड यह इसका मतलब यह हुआ यह जो अनुपात है आवेश की वैदो चुम के एकाई और इससे वैदो चुम के एकाई का जोन पात है वो किस मान को बताता है वो प्रेकाश के वेग को दर्शाता है प्रेकाश का वेग तो आवेश की वैदो चुम के एकाई यानि आवेश की इस्थिर वैदो टिकाई का जौन पात है वैदो चुम के एकाई और इस्थिर वैदो टिकाई का जौन पात है वो कौन सी बहुतिक राशी के मान को दर्शाता है तो उसका अंसर क्या होगा प्रिकाश का वेग velocity of light क्लियर है velocity of light ठीक है अब अच्चों यह जो Franklin लिखा हुआ है state को नाम yes you are Franklin तो एक पूछ लेते हैं कि आवेश का सबसे छोटा मात्रक तो दो को मैं अनक सा लिख रहा हूँ आवेश का सबसे छोटा मात्रक सबसे छोटा ठीक है तो इसको हम बोल देता है Franklin Franklin ESU भी बोल सकते है state को नाम की बोल सकते है तो आवेश का सबसे छोटा मात्रक क्या होता है Franklin FR ज़का छोटा है तो बढ़ा भी होगा तो आवेश का सबसे बढ़ा मात्रक सबसे बढ़ा मात्रक यह चोटा फ्रैंक्लिन हो गया सबसे बड़ा जो मातरक होता है फ्रैंकलीन क्लियर है तो प्रैंक्लिन का तो में पता है कि कितना माल है उसका देखो फेराडय में लिखता हूं कि एक फेराडय किसे बराबर होता है एक फराड़ी होता है बरावर 26,500 कुलाम एक फराड़ी किसे बरावर होता है? 26,500 कुलाम तो बड़ा मात रखे हैं को कुलाम ही काफी बड़ा मात रखे हैं आप देख रहे हैं नीचे यह तीन गुणा दस्कीगात 9 ESU मिलकर एक कुलाम बनता है उच्यान में आजार पांट सो कुलाम मिलकर बनता है फ्रैराडे ठीक है क्लिए लोगे बाद सबसे बाड़ा मातर फ्रैराडे होता है सबसे छोटा फ्रैंक्लीन होता है ESU का मतलब इलाक्टर स्टैटिक यूनिट इससे वदो दिकाई एक कुलाम बनाबर तीन गुडा उसके बाद नो ESU और वदो चुमके खाई होती है EMU Electromagnetic Unit एक एक एम उ बनाबर होता है दस कुलाम तो एक एम उ बनाबर तीन गुडा उसकी बाद दस ESU इनका अउनपार प्रैकाश के वेग के बनाबर होता है यह होगा है बच्छों आवेश करें मात्रक ठीक है कि विमा में हम मालूब कर सकते हैं आवेश की विमा यह इसका विमेश ओतर क्या होगा आवेश की विमा बिल्कुल हमें पता है क्यों बराबर क्या होता है आई इंटू की आवेश बराबर धारा कोना सब क्यों बराबर क्या होता है आई इंटू टी ठीक है तो धारा की विमा क्या होती है एवन और समय की विमा क्या होती है यानि आवेश की विमा क्या हो जाएगी तो से MLT के रूप में लिख सकते है M0, L0, T1, A1 M0, L0, T1, A1 ही क्या हो गई या आवेश ही क्या हो गई विमा Dimension of Charge आवेश की विमा ठीक है Next बचों ये आवेश और इसके गुंतरग हमने पढ़ लिए आवेश के मातरग हमने पढ़ लिए तो अब हम पढ़ेंगे Very Important Law जो एक्जाम में भी आता है उस पर question भी बनते हैं काफी तो जिसका नाम है कूलाम का निया तो heading Next कूलाम का निया ठीक है Important कूलाम का नियान कूलम स्लो कूलाम का नियान कूलम स्लो तो कूलाम ना जो क्या बढ़ाया जैसे हमने 11 क्लास में बढ़ा है कि भी कोई दर्वान हमारे पास है जिसका मान है M1 दूसरा दर्वान है जिसका मान है suppose करो M2 और दोनों के बीच में दोने कितनी स्मॉला तो ये दर्वान ये दर्वान के बीच में एक force लगता है जिसे हमने क्या गोड़ा था गुर्थवा कर्शन बल और न्यूटन के अनुसरा F is equal to force कितना होता है Z M1 M2 upon R square तो दोनों के मद्धें लगने वाला गुर्थवा कर्शन बल था तो बिल्कुल ऐसे ही कुलाम ने दो आवेशों के मद्धें लगने वाले बल के बारे बात करी लेकिन जो आवेश है वो इससे रहने चीए और बिंदुवत होने चीए तो कुलाम ने केबल वैदुद बल के बारे बात की थी कुलाम ने केबल किसके बारे बात की थी वैदुद बल आवेश गतिशील होंगे तो हम कुलाम का नियम नहीं लगा सकते वोगि हमने पढ़ा है पहले चेक्टर पहले वीडियो में कि अगर आविश गती शील हो गया तो उसके चुम्ब के छेतर पी बनाएगा तो कुलाम ने चुम्ब के बलकि कोई बात नहीं करी कुलाम ने क्या बलकि किसकी बात करी वैदुद बलकि तो कुलाम क्या कहता है इसको हमें लिख दो देखो कुलाम की नियम अनुसाब क्या लिख सकते हैं कुलाम की नियम अनुसाब तो कुलाम ने लो दिया कि नियम दिया दो आविशो के मद्दे फोर्स निकालने के लिए तो कुलाम की नियम अनुसाब यानी बिन्दुवत यानी बिन्दुवत आवेश तरी उनके आकार के तुल्ला में बहुत जदा हो तो उनको बहुत зай बिन्दुवत आवेश अजने वाली अन्योने क्रिया फोर्स हमेशा अन्योने क्रिया की फलसुलों भी लगता है तो इस तिर एवं बिंदुवात आवेशों के मद्दे होने वाली अन्योने क्रिया के कारण लगने वाली वैदुत बलकामान लगने वाली वैदुत बलकामान ठीक है? उन दोनों आवेशों के दो आवेश मेरे पास है जो के इस सिर्ण होने चीए बिंदुबत होने चीए तो उनके मत्रे होने वाली अंग्योंने किर्या के कारण लगने वाली वैदुद बलकामा उन दोनों आवेशों के परिमानों के ठीक है? आवेश पॉसिटिव हो सकता है? रेगिटिव हो सकता है? बात कर रहे हैं परिमान के उन दोनों आवेशों के परिमानों के गुननफल के गुननफल के समानुपाती एवं उनके मत्रे हैं उनके किनके? आवेशों के मत्रे हैं एवं उनके मत्रे हैं दूरी के वर्ग के वित करमालुपाती, इनिवर्सनी प्रपोश्णल, उनके वद्धे दूरी के वर्ग के वित करमालुपाती होता है, तो यह था बच्छो कुलाम का नियम, कि दो इस्थिर एवं बिंदूमत आवेशों के मन्दे होने वाली अन्योने किर्या के कारण फोर्स हमेशा लखना किसे कारण अन्योने किर्या के कारण लगने वाले वैदुत बल की बात होने के बन चुमके बल की बात नहीं कर रहे यहने हमारे दोनों आवेश कैसे होने चीए इस से रोने चीए तो वैदुत बल का मांग दोनों आवेशों के परिमानों के गुननफल के तो समानुपाती और दूरी के बर के क्या होता है विक्तामानुपाती होता है ठीक है अब देखो बल जो है वो सदिश राच्छी है तो बल जो लगेगा ये तो किवन परिमान की बात हो रही है तो बल किस दिशा में लगेगा तो इसलिए पिए हमने बता दिया वैदुत बल जो होता है ये गुलाम के देम में ही हम लिख सकते है वैदुत बल दोनों आवेशों को व्यादुत बल दोनों आवेशों को जोडने वाली रेखा के अनुदिश दोनों आवेशों को जोडने वाली रेखा के अनुदिश होता है बला जो बल की दिशन हो कि वो क्या होगी दोनों आवेशों को जोड़ने वाली देखा यह जो सरण देखा है उसके आवनदिश होता है ठीकिया बच्छो अब दोए जो वैदुद बल है ये वैदुद बल की बात करें हमें पता है वैदुद बल जो है वो आकर्शन भी हो सकता है और क्या हो सकता है थक किए न अब डोनों आ वेश समान प्रेकर्णी के होगे दोनों लिख्यूज़देगा तो इसके लिख सकते हैं इसको अटमाइटिकल ही कैसे लिख सकते हैं कि तो अब में इसको मैफमैटिकल लिख देते हैं तो सब उसकरो मैंने माना यह चार्ज है Q1 और दूसरा चार्ज कितना है Q2 ठीक है दोनों के बीचों डिस्टेंस कितनी है? स्मॉल र दो आवेश मेरे पास है Q1 और Q2 दोनों के बीचों दोरी कितनी है स्मॉल र तो कुलाम क्या कहता है कि जो बैदुत बन लगेगा वो दोनों आवेशों के परिमाणों के Q1 Q2 का परिमाण परिमाणों के गुड़ंफन के समानपाती और उनके मध्य दूरी के वल के क्या होता है? विदकमाणपाती होता है तो एक समानपाती Q1 Q2 अपन र इसकोर है समानपाती का चेना डेगा तो क्या आता है? कॉंस्टेंट के Q1 Q2 अपन र इसकोर है तो यह बल का परिमाण बता रहा है इक्विशन नमबर वान तो दोनों आवेशों के मध्य हैं लगने वाले वैदुत बल का जो मान है F is equal to कितना आ गया? के Q1 Q2 अपन र इसकोर है आवेश बढ़ेगे तो बल भी बढ़ेगा दूरी बढ़ेगी तो बल क्या होगा? कम होगा ठीक है? दो ध्याना के बच्चों समीकर नमबर एक में जो के होता है इसे नाम रख जिया हमने इस्तिर वैदुत निये तांक के क्या होता है इससे वैदुत ये तांक और इस के का जो मान है देखो M case में के का जो मान होता है वो होता है 9 गुणा दसकी घात 9 9 गुणा दसकी घात 9 मातर यहां से निकाल सकते है नियूटन मिटा स्कॉरर पर कुलाम स्कॉरर यह M case में के का जो होता है 9 गुणा दसकी घात 9 नियूटन मिटा स्कॉरर पर कुलाम स्कॉरर वचो CGS में जो के की वैलु होती है वो होती है 1 मातर क्या होगा Newton से डाइन हो जाएगा कि के मेंटर से से संटीमीटर हो गये और यह एस्यू कुलाम से क्या बन जाएथा एस्यॿ का स्कवाय वहां कि एक एकसी में के बराबर होता है 9 sangat 9 newton मेर आरे स्क्राव पर कुलाम स्कवाय को सिजी में के बराबर होता है setup 1 9Sct m2 ein एकस måste कि वेह माहन का से आया यह वह हम बता दूंब कि दो की जो वैल्व होती है यह बराबर होता है वर अपॉरी एपसालन जो है कि वराबर क्या होता है वह लापॉन आप पॉर्टाइट जो ऑशिहना नॉट छिए यह अफंट के इस एक्वेल्ड टू वन अपॉन फॉर पैं क्या बोलते हैं निर्वात की विदुशीलता इसका मान की तरह होता है एक बटन 36 पाई गुणावस की घात नो ठीक है नो बार बेटे गई तो बच्चों यह उपर चला जाएगा तो के बराबर क्या ज़िए यासी नो गुणावस की घात नो इस तरह आता है एपसलान नोट को बोलते हैं निर्वात की विदुशीलता तो इससे नम के को फाइंड आउट कर सकते हैं तो कि लिए रहे हैं जो बन का मान है अगर विदुशु आ इस एक दूसर दूसर जाएंगे उससा लगे को विद्री परेगर करती के हुए कि दोना कैसे प्रेकर्टी के हुए विपिर्ट प्रेकर्टी के हुए तो जो बल की प्रेकर्टी होगी और कैसी होगी आकर्शन होगी बल कैसा होगा आकर्षन यहीं मालो एक q1 है और दूसरा मालो माइनस q2 है सबस्क्रो तो एक positive है दूसरा negative है यह से बार जाएगा इतने force से एक force से तो बल अकर समान परिमान के होंगी सुझे समान प्रकर्टि के होंगे तो प्रति-गर्षन अगली वीडियों में थेंक यू